बिस्मिल्ला रख्मान रहीम आज हम Social Studies Grade 5 का चप्टर नबर 5 स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा चप्टर है Major Historical Events, Pakistan and the World हम अपने इस चप्टर में माजी में होने वाले important events को discuss करेंगे इन पाकिस्तान के perspective में भी और world perspective में भी और हमारा आज का SLO है describe the major historical events that led to the creation of Pakistan हम अपने आज के SLO में उन events को discuss करेंगे जिन्होंने पाकिस्तान की creation में जिनका part रहा या जिनकी importance रही यूँद हमारा पर बहुत सारे events हैं तो हम अपने इस events को इन तमाम events को step by step कवर करेंगे आज के हम देखते हैं कौन सा हमारा पर सबसे पहला event है the war of independence अपने किताब में आप खोलिए 5.1 heading और देखिए war of independence is an important turning point in the history of subcontinent war of independence क्या है एक ऐसा event है war of independence एक इतना इंतहाई important event है जो के तारीख में अगर जिसको कहा जाए तो वो एक turning point है पाकिस्तान बनने की तरफ subcontinent की history में वो कैसे this war was fought in 1857 by the Indians against the British rule in order to get rid of their domination subcontinent में मुगल रूल खतम होने के बाद कौन थे British थे और यहाँ पर हिंदुस्तान में जो लोग थे Sikh Hindus and Muslims और उसके अलावा भी other minor communities तो यह सब लोग क्या थे यह तमाम लोग यहाँ पर बिडिश रूल से बिलकुल खुद को dominate feel कर रहे थे इनको अपने किसी किसम की भी कोई भी अजादी नहीं थी तो इस अजादी को हासिल करने के लिए 1857 की जंग लड़ी गई that is why it is called the war of independence it is also known as Indian mutiny of 18 19 sorry यहाँ पर आप अपने किताब में करेक्ट कर ले it is 1857 so it is also known as Indian mutiny 1857 it was an extreme struggle made by the Indians but they failed due to the certain reasons including mutual jealousy and lack of central leadership यह war of independence क्या थी Indians की एक ऐसी struggle थी जो के उनोंने अपने अजादी को हासिल करने के लिए लड़ी लेकिन यह fail हुई यह जो independence के लिए जो लड़ी जाने वाले जंग थी वो नकाम हुई क्यूं क्यूंके इसमें कुछ लोगों के अपने personal benefits थे इनकी आपस में कोई collaboration नहीं थी कोई central leadership नहीं थी इनके पास यानि के कोई एक central person नहीं था एक focal person नहीं था जो के इनको lead करता इनको अजादी की तरफ ले कर जाता तो ऐसे में इनकी जो jealousy थी इनकी जो आपस में एक तलाफात थे वो किस चीज की वज़ा बने इस war के failure की अब war of independence जो के हिंदुक्सतान में देहने वाली लोगों ने Britishers के खिलाफ लड़ी उसके पीछे वजुहात क्या थी एक वज़ा तो सबसे बड़ी यह थी के लोगों को अपनी अजादी चाहिए थी और उसके इलावा क्या चीजें एक मुकमन वज़ा बनी या इस event को trigger करने में जो वज़ा बनी वो क्या थी events थे कि यहाँ पर लोगों को जो soldiers यहाँ पर Hindu soldiers या Muslim soldiers थे उनको क्या कहा गया उनको gun powder use करने का कहा गया और इस वज़ा से वो लोग इस चीज के खिलाफ थे और वो क्यूं खिलाफ थे the British officer insisted that the new cartridges must be used by both Muslims and Hindu soldiers but the cartridges were made of the cow and pig fat अब उनको जो gun powder दिया गया जो cartridge उनको दिया गया use करने के लिए soldiers को वो किस चीज का बना था? cows का और जो pig fat था cow fat और pig fat को use करके gun powder बनाया गया और Britishers ने Muslims और Indians को, Hindus को insist किया कि वो इस cartridge को use करे loading the unfail required tearing the point tearing open the grease cartridges with one's teeth और इसको क्या करना था? इसको load करने के लिए आप soldiers थे उनको इस cartridge को अपने दांतों की मदद से उसको tear करना था उसको खोलना था this insulted both Hindus and Muslim religious practices और इस चीज़ ने क्या चीज़ को enhance किया किस चीज़ को provoke किया Hindus और Muslims को provoke किया उनकी religious practices को question किया कि मुसल्मान और Hindu दोनों इस चीज़ के खिलाफ नहीं थे मुसल्मान क्यों खिलाफ थे? क्योंकि यहां पे मुसल्मान pig fat को या pig से बिलकुल उनके लिए एक नमुकिन से चीज़ है कि हम मुसल्मान इसको इस जानवर का नाम लेना है इस जानवर का इस्तमाल मुसल्मानों के लिए हराम है इसी तरह से जो हिंदूस थे वो cow को एक sacred animal समझते थे तो उनको अपने god का दरजा दे रहे थे उनके लिए भी किसी ऐसे चीज़ का इस्तमाल करना जिसमें cow fat यूज हुआ हो उसको उनके लिए उनकी religious practices के खिलाफ था तो मुसल्मानों और हिंदूँ के लिए pig fat और cow fat को यूज करना उनकी religious practices के खिलाफ था और यह तो एक बहुत बड़ा religious इस्यू था लेकिन उसके इलावा क्या causes बनी war of independence की कुछ social causes थी, कुछ economic causes थी, कुछ military causes और कुछ religious causes थी तो चलें आएं आप उनकी causes को भी हम लोग detail में देखते हैं Economic causes The most important cause of popular discontent was the British policy of economically exploiting India that hurt all the sections of society सबसे पहली क्या cause थी? Economic cause थी Economic cause कैसे थी? Economic cause ने मुसल्मानों को और हिंदूओं को प्रवोक किया कि वो अपनी अजादी के लिए जंग लड़े और economic cause के इस तरह से कि जितने भी वहाँ पे major offices थे CSP officers थे CSP officers थे तमाम ये sections और major jobs किन को दी जा रही थी Britishers को तमाम major institutions को कौन hold कर रहा था? Britishers और मुसल्मानों को और हिंदूओं को किसी किसम की jobs और किसी किसम की economic activities में पार्ट लेने नहीं दिया जा था जिसकी वज़ा से उन्होंने अपने हग के लिए ये जंग लड़ी The political causes were the British policy of territorial capture led to the displacement of a large number of rulers and chiefs जब यहाँ पे Britishers आये तो उन्होंने सबसे पहले क्या किया? एक बहुत बड़े area को capture किया और यहाँ पे अपनी policies राइज करवाई और यहाँ पे जो leaders को displace किया यहाँ के rulers को हटा कर अपने rulers को ले कर आए The captures of Awad on the ground of mis government was greatly resented The Nawads of Awad had always been loyal to the British The capture was widely seen as the blatant act of backstabbing by British उस वक्त जो Awad का जो area था जिसे आप उदमे उद की कहते हैं उस area के जो नवाब से हमेशा से Britishers के साथ loyal रहे लेकिन Britishers ने एंट के साथ क्या किया? जब उन्होंने 1857 की वाट के बाद यहाँ पे पूरा होड सबकॉंटिनेंट का संभाला तो उन्होंने उनको भी backstab किया उनके साथ गदारी की और उनको भी उनकी जगाँ से हटा दिया और उनके areas को भी capture कर लिया The next is social cause The social reforms introduced by the British were looked upon with suspicion by the conservative sections of Indian society reforms such as abolition of sati, legalization of video remarriage and extension of western education to women were looked upon as example of interference in social customs of the country Britishers ने यहाँ पे हकूमत संभालने के बाद Indians के social customs को भी change करने की कोशिश की Hindus की कुछ रवायात थी जिनमें सती एक ritual था उनका यानि कि कोई औरत के अगर शोहर की death हो जाती है तो उस औरत को भी उसकी शोहर के साथ ही जला दिया जाता था उसके इलावा वहाँ पर किसी भी विड़ो की दुबारा शादी मना थी तो ऐसे में British government ने इन rules को भी ऐसे rules ऐसी reforms इंट्रोड्यूस करवाई जो के इनके rituals के खिलाव थी और उसके इलावा इन्हों ने western education को प्रमोट किया और western education सिर्फ मर्दों के लिए नहीं बलके औरतों के लिए भी प्रमोट की गई तो ये तमाम जो तो reforms थी वहाँ पे मौझूद हिंदूओं को अपने खिलाव महसूस हुई और मुसल्मान भी इन रवायात के कुछ हद तक खिलाव थे इन reforms के खिलाव थे तो ऐसे चीज़ों ने उनको प्रवोक किया कि वो मुसल्मान और हिंदू अपने हक के लिए जांग लड़ें अजुकेटेट इन्डियन्स वर डिनाइड प्रमोशन अन अपॉन्में तो हाई ओफिस दिस तर्न थेम अगेंस अब बिरिटिश और उसके इलावा जो इन्डियन्स थे जो एजुकेटेट इन्डियन्स से उनको ना तो प्रमोशन दी गई ना ही हाई ओफिस में अपॉन्मेंट्स दी गई जो एक बहुत बड़ी वज़ा जो पहले भी आपने एक वज़ा देखी किस तरह से काव फैट और पिग फैट को वहाँ पर मौझूद हिंदूओं को यह खौफ था कि बिर्टिज गर्मन कहीं अपनी प्रेक्टिस और अपनी जो रिलिजियस रिफॉर्म से उनके थूरू हिंदूओं को क्रिस्चिन ना कर लें The increasing activities of the Christian missionaries and the actual conversion made by them was taken as the proof of this fear The belief that their religion was under threat united all sections of society against the common enemy Christian missionaries जो के बहुत सरगर्म थे उस वक्त उनकी activities जो सरगर्म activities थी कि वो किस तरह से अपनी रिलिजियस प्रेक्टिस को और रिफॉर्म को इंट्रिजियस कर रहे थे और उनकी preaching कर रहे थे उनकी तबलीग कर रहे थे तो ऐसे में Indians को इंडिया में वाज़ुद मुसल्मानों और हिंदों दोनों को खौफ था कि कहीं उनका religion उनको बदलने पे मजबूर ना किया जाए तो इस खौफ ने उन सब को अपने एक यक्जा होने पे मजबूर किया को भी देखा कि किस तरह से एक Independence की वार फेल हुई इसके बाद कुछ और events हैं वो हम आइस्ता आइस्ता नेक लेक्टर में कवर करेंगे अब आपने टेक्स्ट बुक खोलिए और अपने questions को देखे पेज नंबर 59 पे अपना पहले brief questions देखें question number 2 है अब हमने देखी नहीं है तो इसलिए आप इस question को भी छोड़ दीजिए तो आप question number 2 देखें और अपने comprehensive answers में से what were the causes of war of independence यह अपने long questions में भी question number 2 देखें और इसका answer अपनी notebook में लिखें इसके बाद कुछ homework हमने आपकी resource pack से लिए हैं resource pack में कुछ questions है आपके पास what do you know the war of independence about the war of independence when this war was found what is the other name of war of independence what was the main event responsible for this the economic causes the political causes social and religious causes of the war of independence तो अब अपने तमाम हुआ को complete करके प्री school teacher को submit करवाएं see you in the next lecture इंशाला Allah Hafiz